Hello everyone, welcome to our channel the top everything. दोस्तों, इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं raftaar के बारे में। raftaar को तो आप सब जानते ही होंगे। raftaar एक सिंगर, रैपर और सॉन्ग राइटर हैं। दोस्तों, इस वीडियो में इनकी life style, age, education, career, biography, net worth, car collection and family के बारे में बताने वाले हैं, तो आप इस वीडियो को एंड तक देखना। दोस्तों, मैं आपको बता दूं, raftaar मेरे भी फेवरेट रैपर हैं। तो आप इस वीडियो को कर दें लाइक। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन भी प्रेस कर लें। और दोस्तों, आप हमारी वेबसाइट भी विजिट कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। raftaar का रियल नेम दिलेन नायर है, निक नेम raftaar, रा और मैक्स है। प्रोफेशन से रैपर, सिंगर, डांसर और लिरिकिस्ट है। raftaar का जन्म 16 नवंबर 1986 को थिरुवनंतपुरम, केरला, इंडिया में हुआ और 2020 के हिसाब से 34 साल के हैं। और raftaar ने अपने स्कूल की पढ़ाई दिल्ली से की और इसके बाद ये गए कॉलेज पढ़ने के लिए, बट इन्होंने कॉलेज ड्रॉप आउट कर दिया। अब बात करते हैं raftaar के करियर के बारे में। raftaar ने अपने करियर की शुरुआत एज अ डांसर की थी और इन्होंने डांस रियलिटी शो में भी पार्टिसिपेट लिया था, बट raftaar ने डांस छोड़ दिया और एज अ रैपर करियर की शुरुआत की। इन्होंने lil golu और ikka के साथ मिलकर 2008 में रैपिंग शुरुआत की। फिर इसके बाद इन्होंने पहला सॉन्ग करा जिसका नाम था बियर बार, जो कि 2009 में रिलीज़ किया। और फिर 2011 में इन्होंने सॉन्ग किया शेरा दी कॉम और फिर raftaar mafia mundeer नाम के ग्रुप के साथ जुड़े, जिसमें honey singh, raftaar, ikka, lil golu, badshah थे और इस ग्रुप में इनके अलावा और भी आर्टिस्ट थे। बट बाद में ये ग्रुप टूट गया और raftaar भी अलग हो गए। और फिर 2012 में raftaar Punjabi band name RDB से साइन हुए, जिसके बाद 2012 में ही डीप मनी का सॉन्ग रिलीज़ हुआ जिसमें raftaar फीचर्ड थे। और फिर 2013 में इन्होंने एक मिक्स टेप रिलीज़ किया जिसका नाम डब्ल्यू टी एफ यानी विटनेस द फ्यूचर था। और 2013 में ही इन्होंने एक सॉन्ग रिलीज़ किया जिसका टाइटल था स्वैग मेरा देसी, जिसमें मेंज म्यूजिक फीचर्ड थे। और इस गाने के बाद raftaar को सब जानने लगे और बहुत पसंद भी किया लोगों ने raftaar को। और स्वैग मेरा देसी के लिए raftaar को 2014 में Brit Asia TV music award भी मिला। और फिर इन्होंने बॉलीवुड में डेब्यू किया फिल्म बुलेट राजा के सॉन्ग तमंचे पे डिस्को से, जिस सॉन्ग को raftaar ने लिखा और रैप भी करा और ये गाना आते ही हिट हो गया। और इसके बाद इन्होंने कई सॉन्ग गाए जैसे कि धाकड़ ढुपचिक, तो ढिशुम नैयो, ऑल ब्लैक, स्नाइपर, बेबी मरवा के मानेगी, मंटो। दोस्तों, इसके अलावा इन्होंने कई एल्बम रिलीज भी किए हैं जैसे कि zero to infinity, mister Nair और अभी हाल ही में इनकी एक और एल्बम आई जिसका नाम बारिश है। और दोस्तों, जैसे कि आपने देखा होगा raftaar एम टी वी रोडीज़ में एज अ गैंग लीडर दिखे भी हैं और इन्होंने कई शो को जज भी किया है जैसे कि एम टी वी हसल और dance India dance battle of the champions को। दोस्तों, आप हमें comment करके ज़रूर बताना raftaar आपको कैसे लगते हैं और इनका कौन सा सॉन्ग आपका फेवरेट सॉन्ग है।
चलिए मिलवाते हैं आपको raftaar की Family से। तो दोस्तों, जैसे कि आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, ये है raftaar के फादर और मदर और इनकी Wife का नाम है कोमल वोरा, जो कि एक इंटीरियर डिज़ाइनर है, जिनसे raftaar ने 2016 में शादी की। वहीं बात करें raftaar के Cars कलेक्शन के बारे में तो दोस्तों raftaar के पास कार है Mercedes Benz S three fifty D, जिसकी कीमत है एक करोड़ इकतालीस लाख रुपए। वहीं दूसरी कार इनके पास है ऑडी ए फोर, जिसकी कीमत है पैंतालीस लाख रुपए। और इसके अलावा इनके पास महिंद्रा थार भी है, जिसकी कीमत है बारह लाख रुपए। और दोस्तों इनके पास मर्सिडीज़ की Mercedes Benz G L E two fifty D भी है, जिसकी कीमत है पिछहत्तर लाख रुपए। अब बात करें raftaar के House के बारे में तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, raftaar का वैसे तो दिल्ली में घर है, जहां पर ये अपनी पूरी Family के साथ रहते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं। और दोस्तों इसके अलावा raftaar का केरला में भी घर है, जहां पर वो वेकेशन मनाने जाते रहते हैं। बात करें इनके Income के बारे में तो मैं आपको बता दूं, raftaar एक सॉन्ग गाने के लिए बॉलीवुड में लेते हैं सात से आठ लाख रुपए और वहीं ये एक शो को जज करने के लिए लेते हैं पाँच से सात लाख रुपए। इसके अलावा raftaar ब्रांड इंडोर्समेंट से भी अर्निंग करते हैं। बात करें इनके Net worth के बारे में तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, इनका Net worth है पचास करोड़ रुपए। तो ये थी raftaar की लाइफस्टाइल वीडियो। अगर raftaar आपको पसंद है तो इस वीडियो कर दे लाइक और हमें comment करके ज़रूर बताएं नेक्स्ट वीडियो किस सेलिब्रिटी के बारे में चाहते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन भी प्रेस कर लें।